एक सोल्जर ये नहीं पूछता देश ने उसके लिए क्या किया, पूछता है वो देश के लिए क्या कर सकता है।
फाइनली दोस्तों prabhash की फिल्म Adipurush Box Office पर रिलीज हो चुकी है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के बाद बॉलीवुड की सभी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ते हुए ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बन चुकी है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये फिल्म अपने फर्स्ट डे पर इंडियन बॉक्स ऑफिस और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ का कलेक्शन कर सकती है। साथ ही साथ बात करेंगे बॉलीवुड के किंग खान कहे जाने वाले शाहरुख खान की फिल्म Pathaan के फर्स्ट डे के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहिए अगर आप prabhash की फिल्म Adipurush और शाहरुख खान की फिल्म Pathaan को एक बेहतरीन फिल्म मानते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं बॉलीवुड के किंग खान कहे जाने वाले शाहरुख खान की फिल्म Pathaan के फर्स्ट डे के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। आपको बता दें सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनने वाली ये फिल्म एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसे 250 करोड़ के मोटे बजट से बनाया गया था, जिसमें हमें शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम अहम किरदार में देखने को मिले थे। और इस फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु एक साथ तीन भाषाओं में रिलीज किया गया था। साथ ही साथ शाहरुख खान ने फिल्म इंडस्ट्री में इस फिल्म से कमबैक भी किया था। आपको बता दें शाहरुख खान की इस फिल्म ने 2023 की सबसे बड़ी ओपनिंग भी ली थी और साथ ही साथ हेटर्स की बोलती को भी बंद कर दिया था। और शाहरुख खान की इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ ओवरसीज मार्केट में भी जबरदस्त कमाई की थी। अगर बात करें इस फिल्म के फर्स्ट डे के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो इस फिल्म ने हिंदी, तमिल, तेलुगु भाषा में सत्तावन करोड़ का नेट कलेक्शन किया था। वहीं इस फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन अड़सठ करोड़ का रहा था। और इसी के साथ इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई करने के साथ साथ ओवरसीज मार्केट में भी जबरदस्त कलेक्शन किया था। तो वहीं इस फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से अड़तीस करोड़ का कलेक्शन किया था। इसी के साथ ये film world wide box office पर अपने पहले दिन एक सौ छह करोड़ का कलेक्शन कर चुकी थी। आपको बता दें शाहरुख खान की इस फिल्म ने दुनिया भर से एक हजार पचास करोड़ की ताबड़तोड़ कमाई करने के साथ मेगा ब्लॉकबस्टर मूवी का खिताब भी अपने नाम कर लिया था। और अब बात कर लेते हैं prabhash की फिल्म Adipurush के फर्स्ट डे के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। आपको बता दें ओम राउत के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म को 500 करोड़ के मोटे बजट से बनाया गया है, जिसमें हमें prabhash प्रभु श्री राम के किरदार में, कृति सेनन सीता माता के किरदार में, वहीं सैफ अली खान लंकेश यानी रावण के किरदार में देखने को मिले हैं। और इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक साथ पांच भाषाओं में हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं में रिलीज किया गया है। आपको बता दें इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पैंसठ सौ स्क्रीन, वहीं ओवरसीज मार्केट में पैंतीस सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। आपको बता दें जैसे ही Adipurush मूवी का टीजर रिलीज हुआ था तो लोगों की तरफ से इस फिल्म को उल्टा सीधा कहा गया, मगर इसके बाद इस फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म का ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज किया तो इस फिल्म के ट्रेलर को काफी ज्यादा पसंद किया गया और ऑडियंस के बीच इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा हाइप और क्रेज बना हुआ था।
जैसे ही ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो चुकी है तो ऑडियंस की तरफ से इस फिल्म को पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल चुका है। और अगर बात करें इस फिल्म के फर्स्ट डे के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो ये फिल्म अपने फर्स्ट डे पर तेलुगु भाषा में 60 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर रही है, वहीं हिंदी भाषा में 40 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर रही है। और इस तरह ये फिल्म इंडिया में पांचों भाषाओं से 110 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर रही है, वहीं ओवरसीज मार्केट से ये फिल्म 30 करोड़ का कलेक्शन कर रही है। तो इस तरह इस फिल्म का फर्स्ट डे का world wide box office collection 140 crore का देखने को मिल सकता है। वहीं बात करें बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान की फिल्म Pathaan के फर्स्ट डे के world wide box office collection की, तो इस फिल्म ने फर्स्ट डे पर वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस 106 करोड़ का कलेक्शन किया था। और इस तरह prabhash की फिल्म Adipurush शाहरुख खान की फिल्म Pathaan को पीछे करते हुए 2023 की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बन चुकी है। तो दोस्तों अगर आप शाहरुख खान की फिल्म Pathaan और prabhash की फिल्म Adipurush को देख चुके हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी अच्छी लगी।